नेशनल इंडस्ट्रियल कॉर्परेशन सन 1991 में NIC IT का जन्म हुआ शुरू में ये NIC, Instrument and Machinery Trading Forum के रूप में प्रतिष्ठित हुआ था पहले इसका काम था Technical Institute जैसे Engineering, Polytechnic और ITI College में मिशिनरी सप्लाई करना यहां का चेयर्मेन मिस्टर बरुनाभो चौधरी में अपने लगन और मेहनत से इसे एक बड़ा रूप दिया आज ये संस्था राजारहाट कलकत्ते में कई सरकारी स्कील प्रोग्राम के उपर काम कर रहा है बर्तमान में इस Institute का मूल लक्ष है वेस्ट बेंगल के कई सारी Traditional Art और Handicraft के उपर कोर्स करवाना जिससे बर्तमान स्टूडेंट्स इस कोर्स के द्वारा स्वनिर्भर हो सके और अपना सुन्दर भविश्वर खुद बना सके यहां Traditional Art के द्वारा कई प्राकितिक चीजों को एक अनुखा रूप देने का प्रशिक्षन दिया जाता है जैसे मिट्टी से बनाया हुआ शोपीसिस बास से बनाया हुआ कुछ जरूरी चीज़ें जो हम लोग रोज इस्तमाल करते हैं महिला के द्वारा बनाया इंब्रडारी और कथा स्टीच NIC IT में ये प्रशिक्षन दिया जाता है कि कैसे नारेल के खुल या कई बेकार चीजों से शोपीस बनाया जाता है बंगाल के मशूर ट्रेडिशनल आर्ट तांक जिसके उपर NIC IT में प्रशिक्षन दिया जाता है बंगाल का और एक ट्रेडिशनल आर्ट टेरा कोटा तुलसी का माला कई तरह के रोजमर्रा का समान जैसे मूर्थियां, शोपीसिस, जूट मैट और बैग ब्लोक प्रिंटिंग, फार्निचर मेकिंग, क्वेर मैट्स, सौफ्ट ट्रॉइस, पोटरी और भी बहुत सरी समान इन सब चीजों को बनाने के बाद, जरूरी था इनका मार्केटिंग करना इसलिए सन 2015 में एक मार्केट सर्वे के द्वारा ये बात सामने आया कि इस राजी में जो लोग इस ट्रेडिशनल आर्ट से अपना पेट पालते हैं उनका हालत बहुत नाजुक है इसलिए एन आईटी आईटी ने ये तैकिया कि इस आर्ट और हैंडी क्रेप्ट को अगर कोई मौडर्न लुट्स दिया जाए और ओपन मार्केट, एक्जिबिशन और ओन नाइन के माध्यम से काफी कम कीमत में सब के सामने लाया जाए तो इन सब चीजों का डिमांड बढ़ सकता है इसलिए एन आईटी आईटी का लक्ष ये ही है के बंगाल के ये आर्ट और हैंडी क्रेप्ट को पुरी दुनिया के सामने ले आना इन आईटी का इस हैंडी क्रेप्ट के उपर कोर्स करवाने का ये उद्योग एक दिन पुरी देश में भैल जाएगा हमें आगे बढ़ना है हमारे प्रकिती के साथ जो हमेशा हमारे साथ रता है हमेशा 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 एक दो हमेशा है